सुपरहिट फिल्में देकर तारीफें बटोरने वाला स्टार कहलाता है, लेकिन फ्लॉप फिल्में देकर फ्लॉप फिल्म से भी तारीफें बटोर लेने वाला कहलाता है बेहतरीन एक्टर। लिहाजा इस वीडियो में बात होगी कुछ ऐसी फिल्मों की जो सुपरस्टार अमिताभ बच्चन को बेहतरीन एक्टर साबित करती हैं। और ऐसी ही एक फिल्म है साल 1979 में आई the great gambler. दोस्तों, जब राजेश खन्ना के सितारे गर्दिश में चल रहे थे और अमिताभ बच्चन के सितारे बुलंदियों पर थे, तब राजेश खन्ना के साथ कई सुपरहिट फिल्में बनाने वाले डायरेक्टर शक्ति सामंता ने अमिताभ बच्चन के साथ फिल्म बनाई the great gambler. The great gambler film को 2 करोड़ 10 लाख के बजट में बनाया गया, लेकिन ये फिल्म इंडिया में 2 करोड़ भी नहीं कमा पाई। हालांकि फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 4 करोड़ से ज्यादा रहा, लेकिन इंडिया के कलेक्शन के हिसाब से इस फिल्म को फ्लॉप करार दिया गया। फिल्म में अमिताभ बच्चन डबल रोल में थे और उनकी हीरोइंस थी जीनत अमान और नीतू सिंह। दोस्तों, ये फिल्म भले ही फ्लॉप हो गई, लेकिन आर.डी. बर्मन द्वारा कंपोज किए गए फिल्म के गाने काफी ज्यादा पॉपुलर हुए और आज भी इस फिल्म के गानों को काफी पसंद किया जाता है। और फ्लॉप होने के बावजूद फिल्म में वो सारे मसाले थे जो अमिताभ बच्चन के फैंस को पसंद आते हैं, इसलिए आज इस फिल्म को काफी पसंद किया जाता है। The great gambler के बाद जिक्र आता है साल 1980 में रिलीज हुई फिल्म shaan का। shaan फिल्म को जब अनाउंस किया गया तब इसमें अमिताभ बच्चन के अलावा धर्मेंद्र और हेमा मालिनी भी नजर आने वाले थे, क्योंकि इस फिल्म के जरिए डायरेक्टर रमेश सिप्पी Sholay फिल्म की सफलता को दोहराना चाह रहे थे। लेकिन बाद में किन्हीं कारणों के चलते धर्मेंद्र और हेमा मालिनी इस फिल्म का हिस्सा नहीं बन पाए, लिहाजा फिर इसे अमिताभ बच्चन, शत्रुघ्न सिन्हा और सुनील दत्त वगैरह के साथ बनाया गया। और Sholay फिल्म जो कि उस समय की काफी महंगी फिल्म थी, उसे भी 3 करोड़ के बजट में ही बनाया गया, जबकि shaan फिल्म को 4 करोड़ के बजट में बनाया गया। और रिलीज के समय shaan फिल्म अपना बजट भी रिकवर नहीं कर पाई और इसे एक फ्लॉप फिल्म करार दिया गया। हालांकि बाद में रीरन के दौरान फिल्म काफी चली थी और साल 1980 की ये चौथी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म भी रही, लेकिन बहुत ज्यादा बजट होने के कारण इसे फ्लॉप फिल्म कहा गया। लेकिन आज इसे अमिताभ बच्चन की कुछ बेहतरीन फिल्मों में शुमार किया जाता है और इस फिल्म को पसंद करने वाले इस तथ्य को बिल्कुल भी नहीं मानते कि ये फिल्म रिलीज के समय फ्लॉप हो गई थी। shaan के बाद जिक्र आता है साल 1979 में आई फिल्म kala patthar का। kala patthar फिल्म को डायरेक्टर यश चोपड़ा ने खुद प्रोड्यूस किया था और इससे पहले वो प्रोड्यूसर गुलशन राय की कुछ फिल्मों को डायरेक्ट कर चुके थे। और kala patthar के निर्माण से पहले गुलशन राय ने यश चोपड़ा को ये सलाह दी थी कि वो ये फिल्म नहीं बनाए, ये फिल्म फ्लॉप होगी, लेकिन यश चोपड़ा नहीं माने। kala patthar फिल्म को 2.5 करोड़ के बजट में बनाया गया और फिल्म ने इंडिया में 3 करोड़ का कलेक्शन किया और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई। लेकिन आज kala patthar फिल्म को कल्ट फिल्म माना जाता है और इसे बार बार देख चुके लोग ये कतई मानने को तैयार नहीं है कि ये फिल्म सुपरहिट ना होकर सिर्फ एक एवरेज फिल्म रही थी। मतलब इसे आज एक महान फिल्म का दर्जा मिलता है।
kala patthar के अलावा यश चोपड़ा के डायरेक्शन में ही बनाई गई साल 1976 में रिलीज हुई फिल्म कभी कभी, जो कि 1 करोड़ 20 लाख के बजट में बनी थी, वो सिर्फ 2 करोड़ का कलेक्शन कर पाई और बॉक्स ऑफिस पर एवरेज रही थी। लेकिन इस फिल्म के गानों और इसकी पोएम्स की वजह से आज इसे कल्ट फिल्म का स्टेटस मिला हुआ है और आज इस फिल्म को अमिताभ बच्चन के फैंस और म्यूजिक लवर काफी पसंद करते हैं। साथ ही इस फिल्म ने उस साल की कई सुपरहिट फिल्मों के मुकाबले ज्यादा अवार्ड और अवार्ड नॉमिनेशन हासिल किए। कभी कभी के बाद जिक्र आता है यश चोपड़ा की ही एक और फिल्म सिलसिला का। सिलसिला फिल्म का टॉपिक काफी तड़कता भड़कता था, इसलिए यश चोपड़ा को पूरी उम्मीद थी कि ये फिल्म सुपरहिट होगी, लेकिन फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई। लेकिन कर्णप्रिय गानों और खूबसूरत शूटिंग लोकेशंस की वजह से ये फिल्म अमिताभ बच्चन की कुछ बेहतरीन फिल्मों में शुमार की जाती है। और सिलसिला के बाद जिक्र आता है 1988 में आई फिल्म गंगा जमुना सरस्वती का। अमिताभ बच्चन और manmohan Desai की जोड़ी के कारण फिल्म ने अच्छी ओपनिंग ली थी, लेकिन फिर नेगेटिव रिव्यूज के चलते फिल्म के कलेक्शंस काफी घट गए और ये फिल्म रिलीज के समय अपना बजट रिकवर नहीं कर पाई और इसे फ्लॉप फिल्म करार दिया गया। लेकिन बाद में 90s में जब इस फिल्म को री रिलीज किया गया तब इस फिल्म ने काफी अच्छा कलेक्शन किया, काफी मुनाफा कमाया और बाद में VCR और टेलीविजन के जमाने में इस फिल्म को ग्रामीण क्षेत्रों में काफी पसंद किया गया और अमिताभ बच्चन के फैंस आज इसे अमिताभ बच्चन की बेहतरीन फिल्म मानते हैं। और इस फिल्म को इतना ज्यादा पसंद किए जाने की एक वजह इसके कर्णप्रिय गाने भी हैं। गंगा जमुना सरस्वती के बाद जिक्र आता है साल 1990 में रिलीज हुई फिल्म agneepath का। 8 करोड़ के बजट में बनी agneepath फिल्म रिलीज के समय 6 करोड़ भी नहीं कमा पाई थी और बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। लेकिन बाद में रीरन के दौरान इस फिल्म को काफी पसंद किया गया और इसे समय से आगे की फिल्म बताया गया और इसी के चलते बाद में इस फिल्म को ऋतिक रोशन के साथ रीमेक किया गया और फिल्म का रीमेक सुपरहिट रहा और agneepath रीमेक को आज ऋतिक रोशन के करियर की सबसे बेहतरीन फिल्मों में गिना जाता है। और 1990 वाली agneepath को आज अमिताभ बच्चन के करियर की सबसे बेहतरीन फिल्मों में गिना जाता है। agneepath के बाद जिक्र आता है साल 1992 में आई फिल्म khuda gawah का। khuda gawah फिल्म रिलीज के समय इंडिया में कुछ खास कलेक्शन नहीं कर पाई, लेकिन इस फिल्म ने विदेशों में और खासकर अफगानिस्तान में बहुत अच्छा कलेक्शन किया और यहाँ तक कि khuda gawah अफगानिस्तान में सबसे ज्यादा देखी जाने वाली भारतीय फिल्म बनी हुई है। साथ ही साथ फिल्म का म्यूजिक भी सुपरहिट और सदाबहार साबित हुआ, जिसके चलते आज इस फिल्म को काफी पसंद किया जाता है। साथ ही 1985 में रिलीज हुई कमल हसन, अमिताभ बच्चन और रजनीकांत के लीड रोल वाली फिल्म गिरफ्तार का हाल भी कुछ ऐसा ही रहा। गिरफ्तार फिल्म भी इंडिया में कुछ खास कलेक्शन नहीं कर पाई, लेकिन फिल्म को विदेशों में काफी पसंद किया गया और फिल्म का विदेशी कलेक्शंस देखें तो इसे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म कहा जा सकता है। साथ ही गिरफ्तार का गाना धूप में निकला ना करो रूप की रानी भी सदाबहार साबित हुआ।
गिरफ्तार के बाद जिक्र आता है साल 1999 में रिलीज हुई फिल्म सूर्यवंशम का। सूर्यवंशम फिल्म रिलीज के समय बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी, लेकिन बाद में इसे टीवी पर काफी पसंद किया गया, जिसके चलते इसे सेटमैक्स चैनल पर बार बार दिखाया जाता रहा है और इसी के चलते आज इसे कल्ट फिल्म माना जाता है। और इनके अलावा भी अमिताभ बच्चन के करियर की कुछ बेहतरीन फिल्में हैं जो कि बॉक्स ऑफिस पर भी कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई और बाद में इतनी प्रचलित भी नहीं हो पाई, जैसे कि 1973 की सौदागर, 1979 की जुर्माना, 1981 की बरसात की एक रात, 1982 की बेमिसाल और 1989 की मैं आज़ाद हूँ। साथ ही 1975 की ब्लॉकबस्टर फिल्म Sholay को भी इस सूची में शामिल किया जा सकता है, क्योंकि रिलीज होते ही Sholay फिल्म टिकट खिड़की पर कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई थी और क्रिटिक्स से भी इसे नेगेटिव रिव्यूज मिले थे, लेकिन बाद में वर्ड ऑफ माउथ के चलते फिल्म ने फेमस होने के मामले में और कमाई के मामले में इतिहास रच दिया। वैसे आपके विचार में अमिताभ बच्चन की ऐसी कोई और फिल्म हो जो बहुत ही अच्छी हो लेकिन इतनी ज्यादा प्रचलित नहीं हो पाई, तो उसका नाम कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। और ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। वीडियो को अगर YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकॉन पर ऑल का ऑप्शन चुन लें और Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो जरूर कर लें। तो मैं मिलता हूं आपसे बहुत जल्द फिर किसी ऐसे ही वीडियो के साथ। तब तक आप खुश रहिए और देखते रहिए filmy flashback. धन्यवाद।